हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको कबीर दास जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। kabira sangti sadhu ki, हरे और की व्याधि, संगति बुरी असाधु की, आठों पहर उपाधि। सबसे पहले मैं आपको इसके कठिन शब्द बता देती हूँ, देख लीजिए। संगति का मतलब होता है साथ या मेल मिलाप, कंपनी। साधु का मतलब होता है सज्जन या अच्छे लोग। हरे मतलब दूर करना और व्याधि का मतलब होता है कष्ट या परेशानी या चिंता, प्रॉब्लम्स। असाधु मतलब बुरे लोग। आठों पहर का मतलब है हर समय और उपाधि का मतलब है कष्ट या दुख। तो सबसे पहले मैं दोहे का आपको सरल अर्थ बताऊंगी और उसके बाद भावार्थ बताऊंगी। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो देखिए, कबीरा मतलब कबीरदास जी, कबीरदास जी कह रहे हैं कि संगति असाधु की, संगति मतलब साथ, साधु मतलब सज्जन या अच्छे लोगों का, कि सज्जन या अच्छे लोगों का जो साथ होता है वो हरे मतलब दूर कर देता है, और की व्याधि, व्याधि मतलब परेशानी या चिंता या दुखों को दूर कर देता है। जो सज्जन लोगों का जो साथ होता है, सज्जन लोगों की जो संगति होती है, वो सारी परेशानी, चिंता, दुखों को दूर कर देती है। संगति बुरी असाधु की, और संगति मतलब साथ, बुरी असाधु की, असाधु मतलब असाधु मतलब बुरे लोग, ठीक है। तो जो बुरे लोगों का जो साथ होता है वो बुरा होता है, हानिकारक होता है। जो आठों पहर का मतलब होता है हर समय, हमेशा। उपाधि मतलब कष्ट, कि जो हर समय कष्ट ही देता है, दुख ही देता है और समस्या ही देता है। जब हम बुरे लोगों के साथ रहते हैं तो समस्याएं समस्याएं दुख हमें हमेशा घेरे रहते हैं। तो इस दोहे में कबीरदास जी ने बुरे और अच्छे लोगों की संगति का अंतर बताया और उन्होंने हमें सीख दी है कि हमें हमेशा अच्छे लोगों की संगति में रहना चाहिए। अब इसका भावार्थ देख लीजिए। कबीरदास जी अच्छे और बुरे लोगों की संगति का अंतर बताते हुए कहते हैं कि सज्जन लोगों की संगति अच्छी होती है, जिससे हमारी सारी परेशानी, चिंता दूर हो जाती है। बुरे लोगों की संगति हानिकारक होती है। ऐसे लोगों की संगति में रहने से हर समय दुख, बुरे विचार और समस्याएं घेरे रहती है। इसीलिए हमें हमेशा सज्जन लोगों की संगति में रहना चाहिए। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।